नमस्कार देवुमिया एस एकडमिक एडूप सेनल में आपका स्वागत है आज का मेरा विसेश टॉपिक है UKPSC 2024 चौद जुलाई को जो एक्जाम होने जा रहा है उसी संदर में एक महत्कूर वीडियो आपके सामने रख रहा हूं आर्थिक विकास से संबंदित भारत सरकार की प्रमुख रिपोर्ट भारत क्या पूरे भारत और ग्लोबल वैस्यू की स्तर पर जो भी रिपोर्ट है हमारे सामने आए हैं वो सब रिपोर्ट ठीक है तो मैंने कहा था इससे पहले वीडियो आपके लिए उत्रहण के रिपोर्ट यानिए इंडेक्स से समद्दित बनाया यहां पर मानव विकास सूच कांग ठीक है आप भी पड़ी रहे होंगे लगबल लगबल अब तक रिपीट फॉर्म होंगे पूरी तरह से रिपीट कर चुके होंगे रिवीजन बार बार लेकिन उसके बाब जूद भी एक और ऐसा टॉपिक जो आपको अपडेट्स मांग था इसमें अगर भारत की पोजिशन सिदा लिखा है मैंने ज्यादा नहीं संस्ता कौन भारत की पोजिशन अभी देखेंगे तो 134 है 193 कंट्रीज में पिछली बार 2023 में भारत की रहेंग 135 ठीक है तो यह ध्यान रखने का डिरेक्ट दिख रहा है सब आज विस्व में पहला दे अब इसके बारे में जिसको ज्यादा डिटेल थे मैंने कहा ना क्यूंकि UKPSC काफी डीप कोईशन भी बना सकता है अगर कथन और कारणों पर कोईशन बनाता है तो इसके बाद कुछ कोईशन इस पर है मैंने नोट कर रखा है जिसको नहीं पढ़ना है बहुत ज़्यदा जर सब्सक्राइब कि संकल्पना पाकिस्तानी अर्थसास्ति महबूब उलहक यह कोईशन वैसे बन सकते हैं आपके लिए तता भारती अर्थसास्ति अमरद सेन ने दी थी है कि अधार तीन है कि सकल राष्टी आए शिक्षा और शाक्षरता जीवन प्रत्यासा और श्वास्त यह सब चीज़ें तो यह तीन उसके आधार है और किस ने देया था एक कंसेप्ट है का मान मतलब वैल्यू क्या है तो मतलब जिस देश के सूसकांग का मान जितना अधि होगा वह देश दी आई की सुची में उतना ही आगे होगा इस पर कोईशन बनता है अगर तो यह आपके लिए में थोड़ा सा लिक देरा मतलब बहुत जदा नहीं यहां पर एक दो जो खास है है के अलवा एक दो और नहां जैसे जीरो टू जीरो दसम्लब 001 से लेकर 0.5 य आगे साल कि यहां तक पुच्छ आईच्छ लेकर इं वाले देस और फिर लास्ट में यहां ऐगे बढ़ जाताहूं 434 इतना अब इससे ज़्यादा बड़ा हुआ है और वर से 2024 में भारती जीवन प्रत्यासा 70.62 है तो यह सब फेक्ट है maximum फेक्ट चलिए दूसरा इंडेक्स आ रहा है सेकेंड लिखाया मैंने इस बार नंबर डाले हैं पूरी तरह से वेस्ट्विक भुखमरी सुचलांग गलोबल हंगर इंडेक्स 2023 यू एनडीप संस्था कोने द्वारा कंसर्ण वर्डवाइट और वर्ड हंगर हिल्फ वेल्थूंग्र हिल्फे जर्मनी के एक संस्था जर्मनी की निजी सायक शंगठन के नर्देश में जारी किजा यू की देश बार-बार आ रहे हैं और आधार क्या है इसके जैसे अल्प पोर्षण हुकमरी चाइल्ड स्टंटिंग चाइल्ड वेस्टिंग और बाल मरतदार ठीक है तो इसके आधार भी लिख दिया हमने यहां पर चलिए आगे बढ़ता हूं तीसरा जो यहां पर इंडेक्स ह हुआ है वर्ड हैपिनेस रिपोर्ट दोजार चौबिस डवलो एचार यविश्य खुशाली सुचकांग यू एन एस डी एसन यह संस्ता है यूनाइटेड नेशन की यूनाइटेड नेशन सस्टेनेबल सॉलूशन डवलमेंट नेटवर्क जो जारी करते रिपोर्ट भारत अफगानिस्तान है इसलार ठीक है तो विश्य खुशाली सुचकांग भारत की पोजिशन एक्षोट सब्विस ज्यादा नहीं निखा है इसमें फिर भी यहां पर एक पॉइंट और मिल रहा है कि विश्य में सरप्रसम खुशाली सुचकांग घुटान द्वारा जारी किया और विश्य खुशाली दिवस कब होता है तो 20 मार्च को ठीक है चले आगे बढ़ता हूँ वैस्विक शांति सुचकांग ग्लोबल पीस इंडेक्स 2023 या 24 ठीक है जारी करता इंस्टिटूट फॉर एक्नोमिक एंड पीस IEP USA कि संस्ता पर्थम देश इसमें अभी आइसलेंड है अन्तिमें यमन भारत काइस्थान है 161 163 देशों में 2023 में भारत काइस्थान 126 में 126 में से 166 पहुंचा है थीक है चले फिर आगे बढ़ता है विश्व प्रेश स्वतंत्रा सूज कांगा वर्ड प्रेश फ्रीडम इंडेक्स 2024 जारी करता संस्था आरी जो विदाउट बोर्डर्स पैरिस किये यह यह फ्रांस की संस्था है और पर्थमिस्तान नौर्वे अंतिमिस्तान इरिट्रिया अफरीकी देश भारत का इस्तान द नेक्स्ट है विश्व आर्थिक मंच के यात्रा और प्रेटेन विकास सुषकांग 2024 जारी करता है विश्व आर्थिक मंच वर्ड इकनॉमिक फोरम और भारत 49 इस्तान पर है प्रथमिस्तान पर अमेरिका है इसमें और अंतिमिस्तान पर माली चली आगे बढ़ता हूं नेक्स्ट शात्वा नम्मर आ रहा है विश्व निवेश रिपोर्ट अब ग्लोबल इन्वस्ट्मेंट रिपोर्ट आ गई है 2024 अभी अमने इंडिया की पड़ी थी पिछली बार कल मतलब जारी करता है अंकटाट 1964 UNCTAD अंकटाट युनाइट नेश संस मतब ट्रेट से संबंदे व्यापार से संबंदे संस्था है कि युनाइटि नेशन्स कॉंफ्रेंस ओं ट्रेड एंड डवलमेंट ठीक है भारत के स्थान इस बार 15 वह है 187 कंट्री में पहले स्थान पर अमेरिका है तो निवेश और व्यापार के शंदर में विश्व न पहले स्थान पर यहां भी आइसलेंड और अंत्यमिस्थान पर शूड़ान अफ्री की देश ठीक है विस्वेस्व आर्थिक लाइंग एक अंतर सूच कांग नेक्स्ट है उर्जा संचरन सूच कांग एनर्जी ट्रांस्मिशन इंडेक्स 2024 इसकी रिपोर्ट विश्व इसले ठीक है तो बस आपको भारत की पोजीशन में लिश्व होती है पांचमाँ खाद्य सुरक्षा सूच कांग नेक्स्ट वर्ड हैपिनेस इंडेक्स विश्व साली सूच कांग शुर्व क्यों में रते हैं कुछ सुसकांग तो आपको पता ही है जारी करता HDSN Sustainable Development Solution Network USA भारत का इस्थान 126-143 देशों परतमिस्तान पर फिंड्लेंड साथ मी भार फिर से आगी रिपोर्ट लग रहा है अफगानिस्तान ठीक है भारत का इस्थान है 136 देशों में और परतमिस्तान पर अफगानिस्तान सर्वादिक आत्मगवाद गरस्त ठीक है चलिए चुनावी लोककंत्र सुसकांग 2023 पर रिपोर्ट करने वाली संस्ता वीडेम इंस्टिटूट स्विडन भारत का इस्थान 108 हों है दो हुजार वाइस में शवाइस्तान था भारत था पहने स्थान पर देन्मार्थ हैंले पास्पोर्ट इंडेक्स 2024 पास्पोर्ट जारी करने के मामले में दो हुजार चॉबिस हैंले एंड पार्टनर्स रिशर्च टीम भारत का इस्थान पिचाइस्वा हुआ है इस बार कहीं पर इसे अस्थिवा दे रहा है क्योंकि अस्थिवा पिच्छी बार था दो हजार तेज में ऐसी गड़वर्ण हो प्रतमिस्थान पर फ्रांग्स खुद है ठीक है पास्पोर्ट इंडेक्स और अंतिमिस्थान अफगानिस्थान ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2024 टोटल 30 यहां पर इंडेक्स त्यार करे और मतलब इसमें अधिक्स अधियारों की सेना इन सबको मिला कर ग्लोबल फायर पावर सेना की संख्या होता है राश्टी संसाधन होते हैं इसमें वित्ती स्थिती होती है इसमें लोजिस्टिक और गहुगोलिक पहमानी के आधार हो हैं चलिए आगे बढ़ता हूं है कि यूएस वा विरली साइमंड्स का मतलब है वर्ल एकनोमिक वर्ल यूनिवर्श्टी रेंग यानि विस्व की टॉप यूनिवर्श्टी की बात होगी हाँ तो सीर्ष स्थान पर जो इसमें पेकिंग यूनिवर्श्टी चाइना की और भारत में आयाइटी गॉंबे भा बार ठीक है पिश्डी बार मदराज था नेक्स्ट है अठारवा अंग जलवायो परिवर्तन प्रदर्शन सुषकांग दो हजार तैस जारे करता जर्मन वाज न्यूक क्लाइमेट इंस्टिटूट और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क भारता इस्थान इस बार सात्वा है और पिश्डी बार भारता इस्थान था आठवा डैन्मार के पहले स्थान पर अंत्यमदेश इरान 63 63 जलवाय परिवर्तन प्रदर्शन सुषकांग ठीक है नेक् अंतराष्टी भरष्टाचार धरणा सुषकांग 2023 इंटरनेशन क्रेप्शन इंडेक्स 2023 ट्रांस्परनेशन इंटरनेशन जारी करता है इसको भारत का इस्थान 93 180 देशों में पिछली बार 58 था और प्रसमिस्थान पर देनमार तो पिछले साल के बीच लगबग देश यहा है चैनलोडिकरनेवाली शंसथा है वर्ण इंटी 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 एंटेलेक्ट्व प्रापर्टी और गाइज़ेशन स्वृट्जर लेंड में इसकी स्थापना 1967 में में वी थी डबलो आईपी ओंटेंट्ली इंटी प्रापर्टी और वर्गनाईजेशन अचा समाधान नेटवर्क भारत के इस्थान 112 ठीक है पिश्णी बार 121 था परतम इस्थान पर फिल्ड एंड ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 फिर से शुर्जरलन पहले स्थान पर भारत 40 वे स्थान पर 132 देशों में टांस्परेंसी इंटरनेशनल जारी करते रिपोर्ट नेक्स्ट है वैस्ट भूख सुस्ट्रांग ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 ठीक है तो कंसर्ड वर्ड वाइड और वर्ल्ड हंगर हिल्फे रिपोर्ट पहले आचुकी लग रहा है भारत का इस्थान 111-125 देशों में और बेलारूस पहले स्थान पर 2022 में स्थान कुस्ट रिपीट हो रही है ऐसा लग रहा है तो ज्यान रखेगा विस्व परियावन प्रदर्शन शुचकांग 2022 एली वि इस बज़े से बहुत ज्यादा इंपोर्ट नहीं बनती है वैसे खाज्य सुरक्षा सुचकांग 2022 जारी करता था एकनोमिक अपनोमिस्ट आय और आर्थिक शमांता सहीत अठावन अजुत्ती खाज्य सुरक्षा श्कंग के तुका आंगलन करती है और फिन्लेंड पहले स्ता चाहिस बहुत आप तक भारत की रिपोर्ट में से और उस नाम 28 है विस्ट डिजिटल प्रतिस परधास उचकांग 2023 जारी करता प्रबंधन विकास्तान सुच्छर लेंड का और भारत की पोजिशन ने जारी करता है चांडलर इंस्टिटूट सिंगापूर और इसमें भारत का इस्तान है और प्रथमिस्थान पर सिंगापूर तो यह थे टॉप थर्टी इंडेक्स भारत के ठीक है और कुछ इंडेक्स जिनकी बारे में थोड़ा डिटेल करना था वह भी मैंने कर दिया था ताकि डिटेल कोईशन बढ़ाएं तो वह भी प्रस्ण हो जाए तो यह थे आज की क्लास यहीं पर समाप्त करता हूं और आप सभी को फिर से सुब कामनाएं देता हूं 14 जुलाई को आपका पेपर है UKPSC का उत्राखंड और फुरे देश के सभी छात्र को सुब कामनाएं आज की क्लास यहीं पर समाम जैहन जैवतरा टू समाप्त करते हैं